बॉलीवुड एक्ट्रेस shilpa shetty के हस्बैंड बिजनेसमैन और एक्टर raj kundra से जुड़े केस में एक बड़ा अपडेट सामने आया है। raj kundra को pornography case में अब बड़ी राहत मिल गई है। जी हां, as per the sources, film star के पति raj kundra का ED ने अपनी इन्वेस्टिगेशन में pornography case में सीधा संबंध नहीं पाया, जिसके बाद अब ED ने मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल से केस की इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। बता दें कि raj kundra को ED ने एलिज्ड pornography case में आरोपी बनाया था, जिसकी वजह से उनको अरेस्ट भी किया गया था। साथ ही ED ने इस केस में मनी लॉन्ड्रिंग की भी जांच शुरू कर दी थी। अब इस मामले में ED को raj kundra और उनकी pornography case में सीधा संबंध नहीं मिला है, जिसके बाद ED ने इस केस में इन्वेस्टिगेशन का की टॉपिक मनी लॉन्ड्रिंग की ओर मोड़ दिया है। वहीं as per the sources, ED इस केस में यूके लोकेटेड कंपनी केनरिन के फाइनेंशियल लेन देन और money trail पर अपना फोकस रख रही है, जो कई शेल कंपनियों से जुड़े हुए हैं। वहीं रिपोर्ट्स की माने तो इस इन्वेस्टिगेशन में पता लगा कि कैनरिन के ही ओनरशिप वाली कंपनी हॉट शॉट ऐप के प्रमोटर raj kundra के बहनोई प्रदीप बख्शी थे और ये कंपनी कई इंडियन शेल कंपनियों के साथ फाइनेंशियली लेन देन के तौर पर जुड़ी रही है। इस इन्वेस्टिगेशन के दौरान ED को पता लगा कि जनवरी 2019 में आर्म्स प्राइम मीडिया लिमिटेड के फाउंडर और सीईओ सौरभ कुशवाहा ने ओटीटी प्लेटफॉर्म की बढ़ती पॉपुलैरिटी का फायदा उठाने के लिए raj kundra से संपर्क किया था। उन्होंने raj kundra से अपनी कंपनी में इन्वेस्ट करने की अपील की थी, जिसे कुंद्रा ने स्वीकार कर लिया था। इस दौरान ही कंपनी ने हॉट शॉप ऐप बनाया था। वेल, आपको बता दें, raj kundra को साल 2021 में अरेस्ट किया गया था, जिसके बाद उन्हें बेल मिल गई थी। वहीं इस केस को दो साल से ऊपर का वक्त हो चला है, लेकिन अभी तक इस पर कोई कार्यवाही नहीं की गई है। बता दें, जेल से आने के बाद इस पूरे मामले पर raj kundra ने एक फिल्म भी बनाई है, जिसका नाम यूटी 69 है। फिल्म की कहानी raj kundra के जेल जाने से शुरू होती है और बेल मिलने तक खत्म हो जाती है। वेल, आज के लिए बस इतना ही, लेकिन ऐसे ही टीवी और बॉलीवुड से जुड़ी तमाम खबरें जानने के लिए आज ही FilmiBeat को सब्सक्राइब करें और अगर आप हमारे ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहां पर भी हमें फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ।